अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है और सबकी पसंदीदा है। हम बनाएंगे पॉकेट समोसा पफ। बहुत आसान सी रेसिपी है और जल्दी भी बन जाती है। तो चलिए फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो हम इसका डो लगाएंगे। उसके लिए आपने लेना है दो कप मैदा और उसे आपने छानना है। हाफ़ टी स्पून चले गई अजवाइन और हाफ़ टी स्पून कलौंजी, इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। वन टीस्पून नमक नमक डालकर आपने सारी चीज़ों को एक बार ही मिक्स कर लेना है। थ्री टेबल स्पून जाएगा इसके अंदर घी। अब हमें एक से दो मिनट के लिए इसे हाथों से लगातार मल लेना है ताकि इसका क्रम जैसा टेक्सचर तैयार हो जाए और वो आपको थोड़ी देर में ही नज़र आ जाएगा। इतना आपने मिक्स करना है मैदे और घी को। इस शक्ल में जब तैयार हो जाए तो समझना आप जो भी चीज़ बना रहे हो बहुत खस्ता बनकर तैयार होगी। तो मुट्ठी में बन जाना चाहिए। अब आपने क्या करना है, एक कप जितना पानी लेना है और फिर आप इसका डो तैयार करोगे, मगर हार्ड नहीं करना है, सॉफ्ट वाला डो तैयार करना है। नरम सा आटा हमें गूंदना है, तभी आपकी चीज़ जो है ना वो खस्ता बनती है। यहाँ पर देखिए एक टेबल स्पून जितना ही पानी बच गया, सारा पानी डालकर हमने यहाँ पर आटे को गूंद लिया है। अब थोड़ा सा घी लगा लेंगे ऊपर और कम से कम ना आधे से एक घंटे के लिए इसे हमें इसी तरीके से ढक्कन लगाकर छोड़ देना है। तब तक हम करेंगे आलू की तैयारी। एक पैन में आप क्या करोगे, वन टेबल स्पून जितना ऑयल गरम करोगे, वन टीस्पून ज़ीरा जाएगा, थोड़ा सा क्रैकल करने लगेगा। आपने क्या करना है, एक मीडियम साइज़ की प्याज कट करके ऐड करनी है। उसके साथ ही दो से तीन हरी मिर्च, जितना आप स्पाइसी खाते हो उतना डाल सकते हैं। थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, अब मसाले जाएंगे। दो पिंच हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही इसके अंदर चाट मसाला पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर जाएगा और वन टीस्पून इसके अंदर जाएगा नमक। और यहाँ पर देखिए आधी आपने क्या करना है, शिमला मिर्च को बारीक बारीक सी कट करके ऐड कर देना है। अब आपने इतना फ्राई करना है कि ये सारी चीज़ों का कच्चापन ख़त्म हो जाए, जितने भी मसाले हैं ना वो थोड़ा सा ऑयल में फ्राई हो जाए, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है इससे। तो ये आपने ज़रूर से करना है, पानी वगैरह कुछ नहीं ऐड करना है इसके अंदर। इन मसालों के साथ आधा टीस्पून इसके अंदर जाएगा गरम मसाला पाउडर। फिर आपने मिक्स करना है। मसाले आपने एक से दो मिनट के लिए ना इसी तरीके से फ्राई करना है, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। तीन आलू हमने लिए, उसको पहले हमने बॉईल कर लिया और फिर हमने क्या किया, उसे मैश कर लिया।
और यहाँ पर हमें इसके अंदर आलू डालने हैं। तीन आलू है बॉयल और आधा इसके अंदर चला जाएगा लेमन जूस। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लेमन जूस से। अब आपने क्या करना है, गैस की फ्लेम को स्लो करना है और स्लो फ्लेम पर इसे इतना भूनना है कि आलू के अंदर जितने भी फ्लेवर हमने डाले हैं मसालों के वो सब कुछ आ जाए और बहुत टेस्टी हमारे आलू बनकर तैयार हो जाए। अब इसके अंदर और भी कुछ चीज़ें जाएगी, जिसमें जाएगा आधा कप हरा धनिया और आधा कप आपने डालना है पनीर। पनीर को आपने क्या करना है, बारीक बारीक सा कट करके इसके अंदर ऐड करना है और पनीर डालने के बाद में कम से कम आपने एक मिनट के लिए इसे इसी तरीके से भूनना है। गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे हमने ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जितनी देर में हमारे आलू पक गए, यहाँ पर देखिए आटा भी बहुत अच्छे तरीके से रेस्ट हो गया है। आपने एक बारी इसे अच्छे से नीट कर लेना है। थोड़ा सा आप लगाओगे सूखा मैदा, एक नींबू जितना आपने इसकी लोई को तैयार करना है, मतलब छोटी भी नहीं और बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं, जितना कि एक नींबू का साइज़ होता है ना, बस उतनी ही। एक एक करके हम इसी तरीके से सारी लोई तैयार कर लेंगे। फिर हम इसके दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपने क्या करना है, इसे बेल लेना है। एक पतली रोटी की तरह आपने इसे बेल लेना है। एक लार्ज साइज़ की पूरी होती है ना, बस आपने उतना ही बेलना है। और वन टेबलस्पून मैदे के अंदर हमने थोड़ा सा पानी और नमक डालकर इसका एक घोल तैयार कर लिया। आपने इसके किनारों पर लगाना है और फिर आपने इस तरीके से दोनों साइड से फोल्ड कर देना है। ये देखिए अच्छे से फोल्ड हो गई तो हमें इसकी अपोजिट साइड पर इसे ले आना है और कॉर्नर्स पे फिर से हमें ये लई लगा लेना है। यानी जो हमने मैदे को पानी में घोल के रखा है वो हमें चारों तरफ अच्छे तरीके से लगा लेना है। वन टेबलस्पून जितनी स्टफिंग हम इसके अंदर डाल देंगे और जो हमने ग्लू लगाया है या फिर जो मैदा लगाया है उसे अच्छे तरीके से हम इस तरीके से ना हाथों से इसे चिपका देंगे ताकि जो मैदा है वो अच्छे तरीके से स्टिक हो जाए और तेल में जाकर ना खुल नहीं जाए। यहाँ पर फिर उसी तरीके से हमें करना है, एक पूरी जैसा बेल लेना है, साइडों पर आपने लगाना है मैदा और दोनों साइड से आपने एक बारी फोल्ड करना है, साइड को चेंज करना है और वन टेबलस्पून जितनी स्टफिंग इसके अंदर आपने रख देनी है। बहुत ही यूनिक सा और बहुत ही खूबसूरत सा हमने पॉकेट पफ बनाकर तैयार कर लिया है। आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं, सारे हमें बनाकर तैयार कर लेना है। फिर आपने गरम-गरम ऑयल में इसे फ्राई करना है। इस वक्त ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, तेल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस वक्त ना आपने यही बात का ख्याल रखना है और जैसे ही आप इसे छोड़ देना, आपने इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना, ये खुद ब खुद जो है ना वो फ्लोट होकर ऊपर की तरफ आ जाएगा। फिर आपने क्या करना है, इसे पलट देना है। जैसे कि आप देख रहे हो मैंने इसे बिल्कुल भी टच नहीं किया और ये खुद ब खुद जो है ना वो पकने लगेगा और धीरे-धीरे से इसका कलर चेंज होने लग जाएगा। तब आपने क्या करना है, आप लोगे एक स्पून और उसे अलट पलट कर अच्छे तरीके से दोनों तरफ से कलर दे दोगे और जैसे ही आपके मुताबिक कलर हो जाएगा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन, आपने उसे बाहर निकाल लेना है। इसी तरीके से हम सारे पॉकेट समोसे तैयार कर लेंगे। गर्मा गर्म हम इसे सर्व करेंगे। रमज़ानों में अफ्तार के टाइम तो ये रेसिपी आप लोग ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी और बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है और यूनिक सी रेसिपी है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, क्रिस्पी है और डिलीशियस है। ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को और मुझे अपने फीडबैक देना ना भूलिएगा। रेसिपी पसंद आती है उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मुझे सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, दुआ में मुझे याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।